बाहरी दिल्ली में ऑर्गेनिक फार्मिंग यानी जैविक खेती किसान बहुत ज़्यादा मात्रा में कर रहे हैं। खेती करने वाले किसानों का मानना है कि रासायनिक खेती के चलते उनकी ज़मीन की फसल पैदा करने की शक्ति कम हो रही थी। ज़मीन में उपज हर वर्ष कम होती जा रही थी। लिहाजा किसानों ने कृषि विशेषज्ञों के द्वारा मिली जानकारी के मुताबिक ऑर्गेनिक खेती करना शुरू कर दिया। लेकिन आपको बता दें कि ऑर्गेनिक खेती रासायनिक खेती के मुकाबले ज़्यादा समय फसल की पैदावार में लेती है। लेकिन किसानों का कहना है कि पहली बार जब ऑर्गेनिक खेती शुरू की जाती है तो 1 वर्ष तक जैविक खेती ठीक नहीं होती, किसानों को नुकसान होता है, लेकिन उसके बाद जमीन उपजाऊ बनती है और खेतों में फसल भी अच्छी होती है।
भाई हम तो धन्य हो गए कि अपने मोदी जी ने और निर्मला जी ने हम ऑर्गेनिक खेती करने वालों किसानों की तरफ ध्यान दिया और एक स्पेशल बजट बना दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद केंद्र सरकार का। इसी के साथ साथ हम निवेदन करेंगे कि ऑर्गेनिक खेती के बारे में अभी खाने वाले भी ज़्यादा जानते नहीं हैं और किसान को भी बढ़ावा इतना मिले, इसके लिए प्रचार प्रसार की जरूरत है। वो प्रचार प्रसार भी केंद्र सरकार करे।
गौरतलब है कि ऑर्गेनिक खेती में किसानों का नुकसान शुरुआती दौर में बहुत ज़्यादा होता है और जिन उपकरणों को किसानों की ज़रूरत होती है उन पर भी सब्सिडी सरकार की तरफ से नहीं दी जाती। इसको लेकर ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा मिले और रासायनिक खेती से लोगों को छुटकारा मिले, साथ ही किसानों को सब्सिडी मिले और ऑर्गेनिक खेती का प्रचार प्रसार सरकार द्वारा किया जाए, इसको लेकर किसानों की इस आवाज़ को कई बार बुलंद किया गया है और उसका असर भी अब दिखाई दे रहा है। लिहाजा वित्त मंत्री द्वारा बजट पास किया गया, उसमें किसानों की ऑर्गेनिक खेती को भी बढ़ावा देने की बात की गई। वहीं किसानों के उपकरण पर सब्सिडी और खेतों में इस्तेमाल होने वाले बीज और अन्य फसल संबंधित सामग्री देने की भी बजट पास किया गया, जिसके बाद किसानों के चेहरे पर भी खुशी की लहर देखने को मिल रही है।
ऑर्गेनिक खेती में हमें बजट मिला है तो हमें अत्यंत खुशी हुई, क्योंकि हम तीन साल से ऑर्गेनिक की मार भी झेल रहे हैं। अब अपना जो है रासायनिक से कम होता है उसको भी सह रहे हैं, लेकिन हम सह रहे हैं। लेकिन कल हमें यह गया कि हमारी भी कोई सुध लेने वाला है, और अब वो सुध नरेंद्र मोदी जी, सीतारमन जी, इन्होंने जो हमारी सुध ली तो उससे जो हमें बजट दिया। और मैं तो ये कहता हूँ कि दिल्ली सरकार भी कुछ ना कुछ उसमें ऐड करे अपना।
फिलहाल आपको बता दें कि केंद्र सरकार के इस बजट पास होने के बाद अब किसान खुश नजर आ रहे हैं और अब ऑर्गेनिक खेती के शुरुआती दौर में जो किसानों का नुकसान होता था, इस बजट के तहत उनसे नुकसान की कहीं ना कहीं भरपाई भी जरूर हो सकेगी। दिल्ली से अपने सहयोगी अनुज झा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.